नेक्स्ट क्वेश्चन 2012 का सवाल है। Question says if the momentum of an electron is change by P then the de Broglie wavelength associated with it changes by 0.5%. Uh, सवाल है initial momentum of the electron will be, हमारे ऑप्शन है 200p, 400p, 100p या फिर p by 200। Now simple सवाल है, यहाँ पे इस सवाल के लिए हम एरर एनालिसिस का यूज़ करेंगे। सो, ये बात अपने को पता है कि हम कहते हैं lambda is equal to H by P. इसका मतलब ये है कि इसको अगर हम कहें कि delta lambda divided by lambda will be equal to delta P divided by P, इसको हम एरर एनालिसिस से ऐसा लिख सकते हैं। नाउ यहाँ पे अपना जो डेल्टा पी में चेंज है आ, वो किया है हमने, आ, अच्छा डेल्टा लैम्डा में जो चेंज आया है वो है 0.5%। तो इसका मतलब हो गया, इसको हम लिख सकते हैं 0.5 divided by 100 will be equal to delta P. वो अपना चेंज आपका जो मोमेंटम में जो डेल्टा पी चेंज आया है वो आपका कैपिटल पी है और ये आपका पी नॉट initial momentum हो जाएगा। नाउ इसको अगर हम यूज़ करें, एक मिनट ये है लाइन, सो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो आपका पी नॉट होएगा that will be equal to, ये आ जाएगा आपका P multiplied by 100 divided by 0.5। Now 0.5 को हम 1/2 भी लिख सकते हैं। So P naught will be equal to 200 P. तो आपका initial momentum 200 पी रहा होगा, उसमें जब आपने पी चेंज किया तो डेल्टा लैम्डा में 0.5 आपका परसेंट चेंज आया है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपका option number A 200 P would be the right answer.